हेलो दोस्तों, मैं हूं केपी शर्मा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज का वीडियो बड़ा ही मज़ेदार होने वाला है। आप भी बोलोगे कि क्या भाई आपने कितना मस्त वीडियो बनाया है। हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही शानदार ट्रिक और शानदार चीज़ बताने वाला हूँ जिससे आप हर परेशानी सॉल्व कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, आज मैं बताऊंगा कि आप एक दो दिन पहले की चैट को भी कैसे डिलीट ऑफ एवरीवन कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक दो दिन की जो चैट हो जाती है, जैसे एक दो घंटे के बाद भी बाद हमारे पास डिलीट फॉर मी का ही ऑप्शन आता है, उसके बाद में डिलीट फॉर एवरीवन का मैसेज नहीं आता है। और कभी-कभार मैसेज कर देने के बाद हमें बहुत ही समस्या का समा-, सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, आज मैं उस समस्या का ब-, समाधान मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे आप उसको ड-, दो तीन दिन की चैट को भी आप आसानी से डिलीट कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो पूरा देखिएगा। अ, मैं आपको लास्ट में बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बताने वाला हूँ, फिर आप मत बोलिएगा कि भाई आपने इन्फॉर्मेशन पूरी नहीं दी। तो अ, सबसे पहले मैं आपको WhatsApp पे अ, चल के दिखा देता हूँ। हमें अपना WhatsApp ओपन कर लेना है। जैसे ही हम वहाँ यहाँ पे WhatsApp अपना ओपन करते हैं तो जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे ये मैसेज है, मैं इसे अगर डिलीट करना चाह, जैसे मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट करने के बाद में मैं डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे कैंसिल और डिलीट फॉर मी का ही हमें ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, अब हमें वह ट्रिक अपनानी है जो हम अपनाना चाह रहे हैं। तो हमें यहाँ पे कोई सी भी अपनी डेट और टाइम सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे मान लिया कि मैं यह चैट डिलीट करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे जो चैट डाल रखी है, तो, तो मैं यहाँ पे आपको चैट डिलीट करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हमें अपनी जो मोबाइल की सेटिंग है वह ओपन कर लेना है। जैसे ही हम यहाँ पे ओपन करेंगे तो यहाँ पे हमें टाइप करना है डेट एंड टाइम। जैसे ही हम यहाँ पे डेट एंड टाइम सेलेक्ट करते हैं तो हमें जो यहाँ पे सेट ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो टाइम दिखा रहा था तो हमें इसे ऑफिशियली ऑफ़ कर देना है। जैसे ही हम यहाँ पे ऑफ़ करेंगे तो हमें यहाँ पे जो है मैनुअली अपनी डेट एंड टाइम सेट करने के लिए बोलेगा। तो अब जैसे हमारी जो तारीख थी वह कितनी, छः मार्च को मैंने एक मैसेज किया था, वह मेरे को डिलीट करना है और यहाँ पे वह टाइम सेलेक्ट करना है जो मैंने यहाँ पे डाला था। तो अब दोस्तों मैं यहाँ पे वह टाइम, मैंने टाइम सेलेक्ट कर लिया है। तो दोस्तों यहाँ पे वह टाइम सेलेक्ट हम कर लेंगे जिस टाइम पे आपने वह मैसेज सेंड किया था उसे हमें डिलीट करना है। तो जैसे यहाँ पे मैंने टाइम सेलेक्ट, मैंने आठ उन्नीस पे वह मैसेज सेंड किया था, तो मैं एक दो मिनट आगे इस टाइम को कर लेता हूँ। तो मैंने आठ इक्कीस यहाँ पे टाइम सेट कर लिया है। अब दोस्तों हम चलते हैं अपने WhatsApp पे। जैसे ही हम यहाँ अपने WhatsApp पे चलते हैं तो अब मैं आपको चैट डिलीट करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैंने जो यानी छः मार्च सेलेक्ट की थी, नौ मार्च ऊपर जो टाइम दिखा रहा है सात, अब ये अपना जो था वह छः मार्च को आ गया है। अब यहाँ पे देखो दोस्तों टू डे लिखा हुआ यहाँ पे आ रहा है। तो मैं, हमने जो यानी चैट सेंड की थी वो हमें डिलीट करनी है। तो जैसे मैंने राधा राधे कृष्णा सेंड कर रखा है तो मैंने इसको टैप करके रखता हूँ। जैसे ही मैं टैप करके रखता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ तो डिलीट फॉर एवरीवन यहाँ पे हमें शो कर रहा है। तो मैं जैसे ही डिलीट फॉर एवरीवन पे क्लिक करता हूँ, यह मैसेज डिलीट हो गया है। हाँ दोस्तों, यहाँ पे वह जो मैसेज था वह डिलीट हो गया है मेरे पास से भी और उसके पास से भी। अब दोस्तों मैं आपको यानी बोल रहा था कि लास्ट में एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि दोस्तों यानी यह सब काम करने से पहले आप अपने मोबाइल को फ़्लाइट मोड पे लगा दीजिएगा। हाँ दोस्तों, अगर आप फ़्लाइट मोड पे नहीं लगाओगे तो यह ट्रिक आपके पास काम नहीं करेगी। दोस्तों आपको फ़्लाइट मोड लगाने के बाद ही यह है जो भी डेट वहाँ पे सेटिंग में जाके डालना है, वह सब कुछ आप फ़्लाइट मोड पे लगा कर ही करिए कीजिएगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।